Hello everyone, welcome to GNB classes. आज हम बात करेंगे कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी सर्टिफिकेशन टेस्ट यानी कि सीपीसीटी के प्रीवियस ईयर 2019 के शिफ्ट वन 27 अप्रैल के पेपर की। यहाँ पर हम इस पेपर को डिस्कस करने वाले हैं जिसमें हम इसके आंसर को समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं 27 अप्रैल 2019 के शिफ्ट वन के पेपर को। किस बटन का उपयोग विंडो के डिस्प्ले आकार को बढ़ाने के लिए किया जाता है? मैक्सिमाइज, डाउन साइज, मिनिमाइज या बॉटम स्क्रॉल। तो देखिए ये काफी सरल क्वेश्चन है, इसका आंसर है मैक्सिमाइज। मैक्सिमाइज क्या होता है? तो देखिए यदि मैं इसको यहाँ से कर दूं रिस्टोर, तो रिस्टोर हो गया। और अब ये विंडो मेरे पास छोटी है, ये विंडो मेरे पास छोटी है, तो आप देख पा रहे हैं इस विंडो करना है तो मैं यहाँ से क्लिक करूंगा मैक्सिमाइज, लिखा भी आ रहा है। और मिनिमाइज का मतलब होता है बिल्कुल नीचे लाना, यानी कि इसको टास्क बार पर रखना। तो अगर मुझे इसे बड़ा करना है तो मैं दबाऊंगा मैक्सिमाइज, और छोटा करना है तो रिस्टोर, और हटाना है इसको तो मिनिमाइज कर सकते हैं, हटेगा नहीं, एक तरह से टास्क बार पे आएगा। और बंद करने को हम क्या बोलते हैं, क्लोज। तो अब याद रखें टाइटल बार पर तीन बटन है हमारे पास, मिनिमाइज, मैक्सिमाइज, रिस्टोर और क्लोज। ये मैक्सिमाइज और इसी को फिर से रिस्टोर, ये क्लोज और ये मिनिमाइज। वह कौन सी तकनीक है जिसकी मदद से किसी कंप्यूटर की इंफॉर्मेशन को इस तरह परिवर्तित किया जाता है कि वह अपठनीय बन जाए? अपठनीय मतलब जो रीड ना किया जा सके, अनरीडेबल। कूटलेखन इंक्रिप्शन, विकोडन डिस्क्रिप्शन, कड़ीकरण एंटोमाइजेशन, अनुकूलन कस्टमाइजेशन। आंसर तो कूटलेखन ही है। अब ये होता क्या है? तो देखिए जब कंप्यूटर को या किसी भी इंफॉर्मेशन को एक डिवाइस से किसी दूसरी डिवाइस में सेंड किया जाता है तो उसको परिवर्तित करके यानी कि उसको कोड करके भेजा जाता है। इस कोड को हम क्या बोलते हैं, इंक्रिप्शन। और जिस डिवाइस में अभी कोड मिलता है तो वहां पे उसको डिस्क्रिप्ट यानी कि उसको बी कोड या डी कोड कर लिया जाता है। मैं उदाहरण से आपको समझाता हूँ। जैसे मान लीजिए आपको अपना एक मोबाइल नंबर आपको अपने किसी फ्रेंड को भेजना है, आप मैसेज का यूज़ करेंगे तो आपने अपने मोबाइल पर अपना नंबर टाइप किया और आपने सेंड किया। अब मान लीजिए किन्हीं कारणों से ये नंबर उसके पास नहीं पहुंचा तो ये मैसेज के दूसरे पे यानी दूसरे डिवाइस पे पहुंच सकता है, ऐसा हो सकता है। या कोई हैकर्स हैक कर ले या किसी भी तरह से वो मैसेज को रिसीव कर ले। इस कारण से हमारे नंबर की प्राइवेसी खतरे में आ और हमारा नंबर हर किसी के पास पहुंच जाएगा। तो यहाँ पे एक ऑप्शन चलता है इंक्रिप्शन डिस्क्रिप्शन का, यूजफुल फीचर्स है और आप जितने भी मैसेज भेजते हैं वो सब इंस्क्रिप्ट होते हैं जिन्हें बाद में डिस्क्रिप्ट किया जाता है। तो यहाँ पे आप जो अपना मोबाइल नंबर भेजेंगे तो ये सॉफ्टवेयर, ये प्रोग्राम, जो भी आप नंबर भेज रहे हैं, आप ऐसा माने कि आपने अगर अपना मोबाइल नंबर भेजा है nine eight two seven five four eight six six three जो भी नंबर है, इसमें वो प्लस वन एक की भेज देगा, यानी कि जो नंबर है उसको बदल देगा प्लस वन से। कैसे? अगर नाइन है तो टेन कर देगा, एट है तो नाइन कर देगा, फाइव है तो सिक्स कर देगा, फोर है तो फाइव कर देगा, यानी आपका जो भी नंबर है उस हर एक नंबर में प्लस वन और इसको भेज देगा। तो अब ये नंबर जो पहुंच रहा है ये इंस्क्रिप्ट है, यानी कि कूट लेखन में लिखा गया है। अगर ये नंबर किसी गलत आदमी के पास पहुंच भी जाता है तो वो उसका गलत यूज नहीं कर पाएगा, क्योंकि उसके पास उसकी की नहीं है। की क्या है इसकी? माइनस वन, जो प्लस वन को हटाएगी। यानी कि हम जिस यूजर को भेजेंगे पहले हम उसे मैसेज भेजेंगे, फिर पीछे से हम उसको की भेजेंगे, उससे मैसेज मैसेज मिलेगा, फिर की मिलेगी, की से वापस वो डिकोड होगा और उससे अपना मोबाइल नंबर दिख जाएगा। I hope आपको समझ आएगा। एक और एग्जांपल देता हूँ। जैसे आप मान लीजिए हलवाई की दुकान पर और आपने गुलाब जामुन खरीदा। अब आप गुलाब जामुन जो है अपने घर तक लेके आना चाहते हैं तो आप उसे हाथ में या खुला रख के लेके नहीं आएंगे। अगर आप खुला रख के लेके आएंगे तो आप भी जानते हैं क्या होने वाला है, वो सूचना या वो गुलाब जामुन खराब हो जाएगा, चोरी हो जाएगा, कुछ भी हो सकता है। तो आप क्या करेंगे, उसके ऊपर एक कवर लगा देंगे, उसको पैक करके और फिर घर पे लेके आएंगे और फिर उसको पैक को खोल देंगे घर पे आके। बिल्कुल इसी तरह से जो मैसेज हम भेज रहे हैं उसको पहले हम कवर कर देंगे, उसे बोलते हैं इंस्क्रिप्शन, और जहां पहुंचेगा वो वहां से उसको अनकवर कर लेगा, जिसे हम बोलते हैं डिस्क्रिप्शन। ये एक तकनीक है। व्हाट्सएप पे आप जो मैसेज भेजते हैं वो इंस्क्रिप्टेड ही होते हैं। अगला है डेटाबेस है जे एक्सटेंशन। डेटाबेस का एक एक्सटेंशन क्या है? तो डीबी एक्सटेंशन। जैसे एम एस वर्ड में जब हम कोई फाइल सेव करते हैं तो उसका एक्सटेंशन डीओसी होता है। ऐसे पेंट में पीएनजी, एक्सेल में एक्सएलएस। फाइल के फॉर्मेट का टाइप क्या है वो एक्सटेंशन होता है। गाने का एमपी थ्री, एमपी फोर, ऐसे डेटाबेस का एक्सटेंशन डॉट डीबी होता है। What what is the use of screen saver? ये क्वेश्चन थोड़ा अलग है। स्क्रीन सेवर का उपयोग क्या होता है? तो देखिए, वैसे तो स्क्रीन सेवर का उपयोग ये होता है कि कंप्यूटर पर जब कोई काम ना करे तो ऑटोमेटिक स्क्रीन, जिसे हम स्क्रीन सेवर बोलते हैं। और इसका काम क्या होता है? इसका बेसिकली जो काम होता है वो ये होता है कि आप जो भी काम कर रहे हैं उस काम को छुपा दे और कंप्यूटर पे स्क्रीन सेवर लगा दे, यानी कि दूसरे यूजर ना देख पाए कि आप क्या कर रहे थे। और दूसरा, हम अपने कुछ पर्सनल फोटोज वगैरह भी ऐड कर सकते हैं। आप ऑफिस में अगर बोर हो रहे हैं, आप थोड़ी देर फ्री होते हैं, तो आपकी फैमिली फोटोज आ जाएंगी, तो आपको देखने में थोड़ा अच्छा लगेगा स्क्रीन सेवर का उपयोग। लेकिन यहाँ पे विकल्प दिए हुए हैं वो थोड़ा अलग है। तो विद्युत की खपत को कम नहीं करता, विद्युत की खपत को कम करता है, विद्युत की खपत को बढ़ा देता है, कंप्यूटर को शीत निद्रा में भेज देता है। तो कंप्यूटर को शीत निद्रा में नहीं भेजता, हाइब्रेशन नहीं होता, कंप्यूटर स्टार्ट ही होता है। विद्युत की खपत को बढ़ा देता है तो ऐसा कुछ नहीं होता, कम कर देता है तो ऐसा भी कुछ नहीं होता। तो विद्युत खपत को कम नहीं करता, तो इनमें से तो पहला ही आंसर ठीक है कि विद्युत की खपत को कम नहीं करता। लेकिन स्क्रीन सेवर का सही उपयोग होता है कि हम जो भी वर्क कर रहे हैं उसको हाइड करना, ताकि कोई अदर यूजर्स देख ना पाए कि हम क्या कर रहे हैं।
When you put your computer into hibernation all information within the save down. पहले मैं आपको समझा दूं, जैसे एक और क्वेश्चन पढ़ते हैं, जब आप अपने कंप्यूटर को हाइब्रेशन में डालते हैं तो कंप्यूटर में जो मौजूद इंफॉर्मेशन किस पर सेव किया जाता है। तो पहले हम समझ लें हाइब्रेशन क्या होता है। कंप्यूटर टर्न ऑफ और शटडाउन तो आप जानते हैं, यानी मैं कंप्यूटर को शटडाउन कर दूं तो मेरी सारी एप्लीकेशन क्लोज हो जाएंगी और कंप्यूटर शटडाउन सेफली सुरक्षित तरीके से बंद हो जाएगा। और जब मैं स्टार्ट करूंगा तो शुरू से स्टार्ट होगा। लेकिन कंप्यूटर में एक ऑप्शन मिलता है हाइब्रेशन, हाइब्रिड भी बोलते हैं इसको। इसमें क्या होता है, आप कंप्यूटर को बंद तो करते हैं लेकिन आपकी जो एप्लीकेशन ओपन है वो ओपन ही रहती है, और ये ओपन एप्लीकेशन सेव होती है कहाँ पर, हार्ड डिस्क पे। और जब नेक्स्ट टाइम आप कंप्यूटर को स्टार्ट करेंगे तो आपकी जो फाइल है वो ऑटोमेटिक वहीं से स्टार्ट हो जाएंगी जहाँ आप छोड़ के गए थे। जैसे मान लीजिए अभी मैं ये इस फाइल में काम कर रहा हूँ, एक ये फाइल में, एक ये फाइल में, एक ये फाइल में, और इस बीच में अगर कंप्यूटर को मैं शट डाउन करूँ तो ये सारी एप्लीकेशन बंद हो जाएंगी। लेकिन अगर मैं हाइब्रेशन से बंद करूँ तो ये सब चीज़ें बंद नहीं होंगी, और जब मैं कंप्यूटर को स्टार्ट करूंगा तो ये सब कुछ यहीं से स्टार्ट होगा, यानी एक तरह से विंडो रिज्यूम हो जाएगी। तो डेटा कहाँ सेव हो रहा है, हार्ड डिस्क में सेव होता है। टर्न ऑफ आप जब करते हैं तब ये ऑप्शन हमें दिखाई देता है, शट डाउन के नीचे होता है हाइब्रिड। अगला है which is not the component of UPS system. निम्नलिखित में से कौन यूपीएस सिस्टम का घटक नहीं है? आंसर सिंपल है, टोनर। टोनर प्रिंटर का घटक होता है, तो टोनर इसका करेक्ट आंसर है। ये प्रिंटर का टाइप है, ना कि यूपीएस का। Cause of power signals to alternately swell the shrink very quickly. विद्युत संकेत तो वैकल्पिक रूप में बढ़ाने और संकुचन का कारण बनता है, तो इसका आंसर है दौलित ट्रांसलेट या ऑक्सिलेटरी ट्रांसलेट। तो विद्युत संकेतों को वैकल्पिक रूप बढ़ाने के लिए संकुचन का कारण क्या बनेगा, दौलित ट्रांसलेट। इसमें ज्यादा कुछ एक्सप्लेन करने के लिए है नहीं। विद्युत संकेतों को वैकल्पिक रूप से बढ़ाने का संकुचन कारण बनता है वो दौलित ट्रांसलेट ही होता है। What is printer? It is a hardware, it is a software, it is a networking device, it is an input device. Printer क्या है? तो प्रिंटर एक हार्डवेयर है। हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर, जिन चीजों को हम छू पाते हैं वो हार्डवेयर, जिनको ना छू पाए सॉफ्टवेयर। तो हार्डवेयर, प्रिंटर एक हार्डवेयर है जो कि सॉफ्ट कॉपी को हार्ड कॉपी में कन्वर्ट करता है। नेटवर्किंग उपकरण तो नहीं है, मॉडेम वगैरह नेटवर्किंग उपकरण में आते हैं। इनपुट डिवाइस में कीबोर्ड माउस और सॉफ्टवेयर में प्रोग्राम एमएस वर्ड एक्सेल आते हैं। What is the start menu option view start printer? Press window key and type printer, press window key plus P, press window key plus S, press window key plus I. स्थापित इंस्टॉल प्रिंटर को देखने के लिए स्टार्ट मेन्यू विकल्प क्या है? मतलब आपके कंप्यूटर में अगर प्रिंटर कनेक्ट है या प्रिंटर डिवाइस इंस्टॉल है तो आपके प्रिंटर में कितने डिवाइस कंप्यूटर इंस्टॉल है या कितने प्रिंटर कनेक्ट हैं, अगर आपको ये चेक करना है तो आपको कीबोर्ड पर विंडो की दबानी है और प्रिंटर टाइप करना है। विंडो की मतलब ये वाली की जो कीबोर्ड पे है इसको आपको दबाना है, या आप इस पर भी क्लिक कर सकते हैं और आप टाइप करेंगे प्रिंटर, प्रिंटर प्रॉपर्टीज का ऑप्शन या प्रिंटर नेटवर्क का ऑप्शन आएगा, आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने प्रिंटर की लिस्ट ओपन हो जाएगी।
तो इसका सही आंसर है विंडोज की इसको दबाएं और प्रिंटर टाइप करें। A printer speed determine its, एक प्रिंटर की गति इसकी निर्धारित करती है। प्रिंटर कितनी स्पीड से पृष्ठों की मुद्रित संख्या, क्योंकि एक टाइम पे एक ही पेज प्रिंट होता है। अगर आप 10 पेज देंगे तो टाइम लगेगा, आप एक पेज देंगे तो जल्दी हो जाएगा, सिंपल सी बात है। तो प्रिंटर की गति पृष्ठों की मुद्रित संख्या पर निर्भर करती है। आप कितने महंगा प्रिंटर खरीद लें, कितनी ब्रांड का ले लें, कितनी क्वालिटी का, गति हमेशा पेजों की संख्या पर निर्भर करेगी। अगला है this standard features of Windows NT 2000 XP Vista 7 allow a group of printer to share the same name of function as they were on one printer. Printer pool, printing group, printer network, printer server. यहाँ पे पूछा जा रहा है कि विंडोज एनटी 2000 XP Vista 7 में कौन सी मानक विशेषता प्रिंटरों के एक समूह को समान नाम और फंक्शन इस्तेमाल करने की अनुमति देती है, जैसे कि वे एक प्रिंटर हो। यानी कि यहाँ पे सभी ऑप्शन जो हमें मिलेंगे समूह के समान, वो कौन से फंक्शन होंगे। तो इसका सही आंसर है प्रिंटर पूल।